चाय के साथ जो सिगरेट का नशा आता है, smoking is injurious to health. चाय के साथ जो सिगरेट का नशा आता है, रह के दुनिया में भी जन्नत का मज़ा आता है। और मैं इसे छोड़ तो आता हूँ बहुत दूर तलक, मैं इसे छोड़ तो आता हूँ बहुत दूर तलक, पर ख्याल इसका मेरे साथ चला आता है। आदाब अर्ज़ है दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? बड़े दिनों से कोई एजुकेशनल वीडियो नहीं बना था, तो मैंने सोचा कि शायरी के हवाले से एक वीडियो बनाऊं। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, मैंने इंतखाब किया है Faiz Ahmad Faiz Ki Mashoor किताब से एक नज़्म, और आप जानते ही हैं कि Daste Saba आपके सिलेबस में है। तो हालांकि मैंने बहुत सारी नज़मों की तशरीह पर वीडियो बनाया है, लेकिन ये है कि कुछ नज़में हैं ऐसी जिन करके अभी मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया है। तो ये नज़्म भी उन नज़मों में से ही है कि जिन पर मैंने अभी तक वीडियो नहीं बनाया था। तो आज मैंने इंतखाब किया है नज़्म याद का। तो आइए दोस्तों, वीडियो का बाज़ाब्ता आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों, ये है नज़्म। नज़्म का उन्वान है याद। इसी को हम लोग पढ़ने वाले हैं। बिल्कुल मुख्तसर सी नज़्म है, जस्ट तीन बंद हैं, सिर्फ तीन ही बंद हैं इस नज़्म में, छोटी सी नज़्म है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए नज़्म, ये पहला कता है, पहला बंद है कि दश्त तन्हाई में ऐ जाने जहां लर्जा है, तेरी आवाज़ के साए तेरे होंठों के शराब। दश्त तन्हाई में दूरी के खसो खाक तले, खिल रहे हैं तेरे पहलू के समन और गुलाब। अब इसको एक्सप्लेन करने से पहले ज़रा सा मैं आपको याद दिला दूं कि ये वही किताब Daste Saba है जिसको Faiz Ahmad Faiz जो है जेल से लिखे थे, और सारी की सारी नज़में, सारी की सारी गज़लें, जितने भी क़तात हैं, वो सारी चीज़ें जेल में रहकर फैज़ साहब लिखे थे। तो शायर इस नज़्म में अपने महबूब को याद कर रहे हैं, जैसा कि उन्वान ही है याद। तो शायर अपने महबूब को बहुत करीब तर पाते हैं, उनको महसूस करते हैं, उनकी बातों को, उनको एक, उनकी एक एक चीज़ को शायर बड़े करीब से महसूस करते हैं, और उन महसूसात को ही शायर ने नज़्म का जामा पहनाया है। और बड़े ही खूबसूरत अंदाज में, आप जानते ही हैं कि फैज़ साहब कितनी अच्छी शायरी करते हैं, वही उनका अलामती अंदाज़ और बिल्कुल वैसा होता है कि कुदरत को वो बिल्कुल समेट करके जो नेचर की खूबसूरती होती है उनको भी वो एक्सप्लेन करते जाते हैं और मंजर कशी तो ज़बरदस्त होती है उनके यहाँ। तो अब देखिए क्या कर रहे हैं शायर, सीधी सी बात है। दश्त तन्हाई, दश्त रात को कहते हैं तन्हाई की रात। दश्त तन्हाई में ऐ जाने जहां, अब जाने जहां आप जानते हैं महबूब के लिए इस्तेमाल होता है, लफ्जी मतलब होता है जाने जहां, जहान की जान। तो दश्त तन्हाई में ऐ जाने जहां लर्जा है, लर्जा होना जैसे लर्जना आप जानती है, कंपन करना, हिंदी में उसको कांपना कहते हैं, थरथराना, ठीक है, वाइब्रेट करना, ठीक है। तो <clears throat> दश्त तन्हाई में जाने जहां लर्जा है, तेरी आवाज के साए तेरे होंठों के शराब। तेरी आवाज़ के साथ, आवाज़ में कोई साया नहीं होता है, लेकिन शायर के बयान करने का अंदाज है कि तेरी आवाज़ के साए तेरे होंठों के शराब, होंठों के शराब। अब शराब का जो लफ्जी मतलब होता है रेत के होता है, आप जानते ही हैं, हज़ारों बार Urdu Shayeri में इस्तेमाल हो चुका है। शराब धोखे के मतलब में, अलामती मतलब धोखा होता है, होंठों के शराब। तो तेरी आवाज़ के साए, यानी शायर को अपने महबूब की आवाज़ महसूस हो रही है, कहीं आसपास ही मेरा महबूब कुछ बोल रहा है, सरगोशियां कर रहा है, ठीक है। तो तेरे होंठों के शराब, होंठों के शराब यानी कि मुझे धोखा हो रहा है कि तुम्हारे, तुम्हारा जो होंठ है यहीं आसपास है और उससे कुछ आवाज़ आ रही है। तो दश्त तन्हाई में ऐ जाने जहां लर्जा है, तेरी आवाज़ के साए तेरे होंठों के शराब। आगे देखिए कह रहा है कि दश्त तन्हाई में दूरी के खसो खाक तले, दश्त तन्हाई में ही क्या दूरी के खसो खाक तले। और खसो खाक आप जानते ही हैं, घास फूस को कहते हैं, छोटे छोटे घास को खसो खाक कहते हैं, ठीक है। तो दूरी के खसो खाक तले, दश्त तन्हाई में दूरी के खसो खाक तले, दूरी जो डिस्टेंस है, जो महबूब से हम जुदा है, तो इस जुदाई के खसो खाक तले, ये अलामती अंदाज है कि खिल रहे हैं तेरे पहलू के समन और गुलाब, खिल रहे हैं तेरे पहलू के समन और गुलाब। अब पहलू यानी महबूब का जो गोद है, महबूब के जो पहलू है, उसको शायर ने क्या कहा है कि वो वहाँ जो है समन कहते हैं चमेली के फूल को, और गुलाब तो गुलाब ही है। तो महबूब के पहलू को शायर कह रहा है कि वो इतनी अच्छी जगह है कि आप समझ लें कि गुलाब और समन जो है वो सब फेल है उसके पास। तो खिल रहे हैं तेरे पहलू के समन और गुलाब, यानी शायर अपने महबूब को बहुत करीब तर पाता है। ये पूरे बंद का निचोड़ बता रहा हूँ कि शायर को महसूस हो रहा है कि मेरा महबूब यहीं आसपास है और उनके होंठ जो बोलता है इंसान तो होंठ जो है लरसता है, तो वो उसको हम महसूस कर रहे हैं, उनकी आवाज़ का साया मेरे पास है और उनके होंठों का बोलने का जो हमें धोखा हो रहा है कि शायद शायद कि मेरा महबूब ही ना बोल रहा हो, तो होंठों के शराब इसीलिए कहा गया। और दूरी के खसो खाक तलब डिस्टेंस है, दूरी है, तो इसके बावजूद जो है महसूस कर रहे हैं क्या कि मेरे महबूब का जो पहलू है जो कि समन और गुलाब के जैसा है वो खिल रहे हैं। ठीक है, खिलना खिलना इसलिए आया है क्योंकि यहाँ पे दो फूलों के नाम शायर ने इस्तेमाल किया है, समन और गुलाब, इसीलिए यहाँ पे खिलना आया है। ठीक है, तो मतलब आप समझ गए होंगे, आसान सा है कि एक इमेजिनेशन है, शायर तसव्वुर कर रहा है, यही इनका अंदाज ही होता है, आप जान ही रहे हैं। देखिए ये दूसरा आ, ये है दूसरा बंद है, इसमें शायर कहता है कि उठ रही है कहीं कुर्बत से तेरी सांस की आँच, अपनी खुशबू में सुलगती हुई मध्यम मध्यम, दूर उफुक पार चमकती हुई कतरा कतरा, गिर रही है तेरी दिलदार नज़र की शबनम। अब यहाँ पे देखिए कि कितना खूबसूरत अंदाज है और शायर यहाँ पे तस्वीर कशी कर रहे हैं। क्या कह रहे हैं कि उठ रही है कहीं कुर्बत से तेरी सांस की आँच। चूँकि मैंने अभी बताया आपको कि शायर अपने महबूब को बहुत करीब तर पाता है, महसूस कर रहा है कि मेरा महबूब यहीं आसपास है, तो कह रहा है कि उठ रही है कहीं कुर्बत से तेरी सांस की आँच, यानी यही आसपास से, हमारे सराउंडिंग से ही, हमारे करीब से ही मेरे महबूब के सांस की आँच। आँच आप जानते हैं, आँच कहते हैं फ्लेम को। जब कोई आदमी सांस लेता है तो जो है उसको यहाँ पे लिखा गया Urdu Shayeri में और भी जगह लिखा रहता है, वो गाना सुने होंगे ना कि मुझे छू रही है तेरी गर्म सांसें, है ना, तो वो गर्म सांसें इसलिए यहाँ पे आँच आया हुआ है कि <clears throat> आँच फ्लेम को कहते हैं, आप जानते ही हैं कि उठ रही है कहीं कुर्बत से तेरी सांस की आँच, ठीक है, अपनी खुशबू में सुलगती हुई मध्यम मध्यम। अब खुशबू में सुलगती हुई शायर को अपने महबूब के सांस लेने का जो अमल है उससे उनको खुशबू आती है। अपनी खुशबू में सबको आती है, शायद आपको ना आती हो अलग बात है। अपनी खुशबू में सुलगती हुई मध्यम मध्यम, ठीक है, अपनी खुशबू में सुलगती हुई मध्यम मध्यम, यानी कि शायर शायर कह रहा है मेरा जो महबूब है जब वो सांस लेता है तो उनकी जो खुशबू है वो खुशबू मध्यम मध्यम सी हमें महसूस हो रही है। और दूर उफुक पार चमकती हुई कतरा कतरा, उफुक कहते हैं, यूं तो आप आप देखेंगे उफुक का मतलब होता है आसमान, आसमान का किनारा होता है दरअसल। मतलब जब आप देखेंगे ज़मीन को तो ज़मीन और आसमान बिल्कुल वैसा सटता हुआ मिलता हुआ नज़र आएगा, तो उस जगह को उफुक बोलते हैं, ठीक है। और कई तरह से मतलब मिलेगा, कहीं पे लिखा हुआ रहेगा कि सूरज निकलने की जगह, ऐसा भी रहेगा लिखा हुआ कि सूरज निकलने की जगह, लेकिन दरअसल ज़मीन और आसमान जहाँ मिलता हुआ नज़र आता है उसको उफ़ुक बोलते हैं। और पाँच किलोमीटर के बाद आप कहीं भी खड़ा हैं और अगर आप मैदान है तो पाँच किलोमीटर दूरी में आपको नज़र आएगा कि मिलता हुआ ज़मीन और आसमान, तो उसको उफ़ुक कहते हैं। दूर उफ़ुक पार चमकती हुई कतरा कतरा, आगे देखिए, गिर रही है तेरी दिलदार नज़र की शबनम। अब शायर महसूस कर रहा है कि ज़मीन और आसमान जहाँ पे मिल रहा है वहाँ पर मेरे मतलब महबूब की नज़र की शबनम गिर रही है। ऐसा शायर तसव्वुर कर रहा है। शायर का अंदाज़ ही वही, अगर आप दूसरी नज़्मों को पढ़ेंगे तो आपको यही अंदाज़ मिलेगा और वही अंदाज़ यहाँ भी है। अब देखिए, दिलदार महबूब के लिए इस्तेमाल होता है, इस्तेमाल तो होता है महबूब के लिए, हज़ारों लफ्ज़ है महबूब के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे लफ्ज़ी मतलब तो दिलदार उसको कहते हैं जिसको मैंने दिल दे दिया है। अगर मैंने किसी इंसान को दिल दे दिया है तो हम उसको दिलदार कह सकते हैं, ठीक है। तो इनडायरेक्टली महबूब के लिए ही हुआ। तो दूर उफुक पार चमकती हुई कतरा कतरा गिर रही है तेरी दिलदार नज़र की शबनम। यानी शायर को महसूस हो रहा है कि जहाँ ज़मीन और आसमान मिल रहा है वहाँ मेरे महबूब का ज़ुहूर है, वहाँ मेरा महबूब प्रेजेंट है और शायर महसूस कर रहा है। इसी बात को शायर ने यहाँ पे लिखा है। आगे बढ़िए, ये एक बंद बच गया है, लास्ट बंद है, ये छोटी सी नज़्म है जैसा मैंने बताया आपको। इसमें शायर कहता है कि इस कदर प्यार से ऐ जाने जहां रखा है, क्या रखा है आगे देखिए, दिल के रुखसार पे उस वक्त, उस वक्त नहीं इस वक्त, दिल के रुखसार पे इस वक्त तेरी याद ने हाथ, यानी कि इस कदर प्यार से ऐ जाने जहां रखा है मेरे दिल के रुखसार पे, दिल में कोई रुखसार नहीं है, अब दिल के रुखसार पे हाथ रखा है, इसका मतलब ये हुआ कि तुम्हारी याद बड़ी शिद्दत से जो है आई है मुझे, मेरे दिल में तुम्हारी याद बड़ी शिद्दत से आई। उसी बात को एक कहने का अंदाज है शायराना कि दिल के रुखसार पे इस वक्त तेरी याद ने हाथ बहुत प्यार से रखा है। यूं गुमा होता है गरचे है अभी सुबह फिराक, कह रहा है शायर कि हमें गुमा होता है, क्या गुमा होता है, अगरचे अभी सुबह फिराक है, अब सुबह फिराक तो जानते ही हैं लफ्जी मतलब, लेकिन हमें क्या गुमा होता है, गुमा ये होता है कि ढल गया हिज्र का दिन, आ भी गई वसल की रात। शायर को ऐसा महसूस हो रहा है कि ऐ महबूब, जो तुम्हारी याद मुझे इतनी शदीद आई और इतने तुम मुझे इतना याद आते हो कि मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि हालांकि अभी तो जुदा ही हैं तुमसे हम, हिज्र का ही दिन चल रहा है, अभी जो है सुबह फ़िराक ही चल रहा है, लेकिन हमें ऐसा महसूस हो रहा है तुम्हारी याद से, तुम्हारी याद इतनी तेज़ आई है कि हमें इतनी शदीद याद आई है कि हमें ऐसा लग रहा है कि ढल गया है हिज्र का दिन, यानी कि जुदाई का दिन गुजर चुका है और आ भी गई वस्ल की रात और मिलन की रात आ गई है। सिर्फ तुम्हारी याद का ये असर है, अगर तुम खुद आ जाओ, फिजिकली प्रेजेंट हो जाओ, तब क्या हाल होगा। तो यही नज़्म थी दोस्तों। कोई बंद दे देगा और कहेगा तशरीह करने के लिए, इम्तिहान में तो जानते ही हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।